मुश्कार दोस्तों सौगत है पर टेक तूर की एक नई वीडियो में आज हम करेंगे कोर्ट स्टोर के सूपर स्टार्टर किट के अन्बॉक्सिंग बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले आपको एक डॉक्रमेंट देखने को मलता है जिसके अंदर इसके पार्ट्स लिस्ट है और साथ ही साथ इसमें यह भी लिखा हुआ है कि आप एक लक्की वेनर हो और आपको एक सर्वो मोटर और एक वाइफाय मॉडूल फ्री में देखने क को मल जाता है वाउक्स के अंदर आपको सबसे पहले एक USB टाइप B to USB टाइप A केबल देखने को मलती है इसकी बिल्ट क्वालिटी काफी खीक थाक है आडवीनो उनो को इस USB केबल की थ्रू कनेक्ट करने में कोई दिक्कत नहीं आती है इसके बाद हमें एक dot matrix displays देखने को मल जाती है इसमें की एक है one digit display, second one is four digit display and जो third one है वो है eight by eight matrix display इसके बाद आपको देखने को मल जाता है UNO R3 compatible board यह एक original Arduino UNO नहीं है बट यह बिल्कुल original one की तरह ही काम करता है build quality भी काफी ठीक ठाक है कोई भी moving part मुझे नहीं देखने को मिला है कोई part shaky हो ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला है और साथ ही साथ इसमें सभी LEDs बिल्कुल सही तरीके से काम करती है इसके बाद हमें देखने को मिल जाता है एक ultrasonic sensor जिसका जो model number है वह है HCSR04 और इसकी build quality भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और यह part की तरफ चलते हैं तो इसमें हमें देखने को मिल जाती है breadboard power supply जो initial impressions है उसके तहत यह काफी अच्छी build quality का लग रहा है मुझे breadboard और एक expansion shield देखने को मिल जाती है जो कि एक anti-static covering के अंदर आती है जादा तर parts इस kit में इसी packaging में देखने को मिलते हैं आपको एक 40 pin header भी देखने को मिल जाता है जो की काफी fragile है इसलिए आप इसे समाल के रखिएगा इसके बाद जो एक छोटा सा आप देख रहे हैं यह shift register system कहते हैं basically करता क्या है यह series data को parallel data में convert करता है इसके बाद आपको एक full size breadboard देखने को मिल जाता है जिसकी build quality भी काफी अच्छी है और इसमें connection में कोई problem नहीं आती है और इसके पीछे आपको एक adhesive tape देखने को मिल जाती है जो कि अगर आप एक permanent project मिलनाना चाहते हैं तो आप service के लिए इसे use कर सकते हैं इसके बाद आपको एक 1602 screen देखने को मिल जाती है अभी तक मैंने इसे use नहीं किया है तो मुझे इसके बार में साधा information नहीं है इसके बाद आपको uln2003 driver देखने को मिल जाता है जिसे हम आम भाशा में stepper motor driver के नाम से भी जानते हैं यह भी आपको same anti-static packaging में देखने को मिल जाता है इसके बाद आपको कुछ male to male jumper wires देखने को मिल जाती है जिनकी quality बहुत बढ़िया तो नहीं बट हाँ average आप कह सकते हैं इस plastic packaging के अंदर आपको push buttons और caps देखने को मिल जाते हैं और साथी साथ इसमें आपको potential meter भी दिया गया है इसके बाद आ card मिलता है जिसके अंदर आप registers की color scheme पहचान सकते हैं इस color scheme के तुरू आपको इसी भी resistor की resistance निकाल सकते हैं इसके बाद box में आपको एक stepper motor देखने को मिल जाती है इसके बाद आपको देखने को मिलता है small box ये काफी अच्छे addition है because कुछ small parts होते हैं जो कि आपके कहीं गिर ज सकते हैं इसलिए आप इस small box के use कर सकते हैं अपनी छोटी छोटी पार्ट को store करने के लिए इसके बाद आपको एक plastic packaging के अंदर photo register flame sensors vibration switch ये सब आपको देखने को मिल जाते हैं इसके बाद आपको तीन color की LED lights देखने को मिल जाती है red, blue and green and ये हैं कुछ single male to male wires इसके बाद यही वो wifi module है जिसका model number है ESP8266 जो कि आपको free में देखने को मिल जाता है इस kit के साथ इसके बाद आपको काफी सारे resistors देखने को मिल जाते हैं particle resistance के जिसे की 220 ohms, 330 ohms, 10 kilo ohms and 1 kilo ohms इसके बाद आपको एक servo motor देखने को मिल जाती है जो कि इसके साथ आपको free मलती है in case आप से और साथ ही साथ आपको एक battery holder भी देखने को मिल जाता है जिसके तुर आप अपनी battery connect क power supply कर सकते हैं बेना किसी external power supply के है इसके बाद आपको एक remote देखने को मिलता है जिसकी quality इसके price के हिसाब से काफी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है अमीद करते हूं आपको unboxing पसंद आई होगी और अगर आपको यह unboxing पसंद आई तो please video को like करना ना बोलें इचे अपने comments लिखें जो भी आपका suggestion हो या feedback हो अगर आप इस kit को purchase करना चाहते हैं तो नीचे description में सबी links provided है